देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है ये सर्कुलर 13 मार्च 2024 का है और अभी हम दो तीन सर्कुलर को जो पढ़ेंगे, मतलब जो नेक्स्ट दो तीन सर्कुलर होगा वो ना एक दूसरे से रिलेटेड होगा। तो अगर कहीं पे कोई टर्म मैं एक्सप्लेन नहीं भी कर रही हूँ तो don't worry, उसको मैं नेक्स्ट सर्कुलर में करूंगी, ठीक है, क्योंकि सब एक दूसरे से रिलेटेड ही है। चलिए तो देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है ये 13 मार्च 2024 का सर्कुलर है। मार्च 2024 के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ट्रांजैक्शंस के Reporting और Accounting को लेकर के ये पर्टिकुलर सर्कुलर है। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि भारत सरकार ने मार्च 2024 के रेजिडुअल ट्रांजैक्शंस के लिए, जो रिमेनिंग ट्रांजैक्शन है, जो अनफिनिश्ड ट्रांजैक्शन है, जो मार्च 2024 के अंदर होना था लेकिन नहीं हो पाया, तो उसके लिए यहाँ पे सरकार ने 10 अप्रैल 2024 को एज अ डेडलाइन फिक्स कर दिया है। तो जो भी एजेंसी बैंक है जिसके द्वारा गवर्नमेंट के बिहाफ पे बैंकिंग ट्रांजैक्शंस किया जाता है, तो वो आ, मार्च 2024 का जो रेजिडुअल ट्रांजैक्शन है, जो रिमेनिंग ट्रांजैक्शन है, अनफिनिश्ड ट्रांजैक्शन है, उसको 10 अप्रैल 2024 तक करेगा। 10 अप्रैल 2024 तक उसको उन ट्रांजैक्शंस को कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है इस सर्कुलर का, मार्च 2024 के रेजिडुअल ट्रांजैक्शंस, जो रिमेनिंग ट्रांजैक्शन होता है, जो अनफिनिश्ड ट्रांजैक्शन होता है, उसके लिए सरकार ने 10 अप्रैल 2024 को डेडलाइन सेट कर दिया है, ठीक है। तो एजेंसी बैंकों को 10 अप्रैल 2024 तक मार्च 2024 के रेजिडुअल ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करना होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो रिसीविंग ब्रांचेस है, रिसीविंग ब्रांचेस का मतलब वैसा ब्रांचेस जो कि गवर्नमेंट ट्रांजैक्शंस में डील करता है। तो यहाँ पे जो रिसीविंग ब्रांचेस है ना, उसको बोला गया है कि वो कुछ कुछ स्पेशल अरेंजमेंट अपनाएगा, जैसे कि कुरियर, कुरियर सर्विस के थ्रू ये जो चालान होता है, जो scrolls होता है, जो रिकॉर्ड ऑफ ट्रांजैक्शंस होता है, उसको ये जो नोडल या फोकल पॉइंट ब्रांचेस होगा, जो हेड ब्रांचेस होगा, उसको भेजेगा, ताकि इन ब्रांचेस के द्वारा गवर्नमेंट के बिहाफ पे जो भी पेमेंट्स, जो भी कलेक्शन किया गया है गवर्नमेंट के बिहाफ पे, इसके द्वारा जो भी सैलरीज डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, सब्सिडीज डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, पेंशनर्स को पेंशन दिया गया है और टैक्स कलेक्ट किया गया है, रेवेन्यूज कलेक्ट किया गया है, तो गवर्नमेंट के बिहाफ पे इसके द्वारा जो भी पेमेंट और कलेक्शन किया गया है मार्च के अंत में, तो उसको इसी फाइनेंशियल ईयर के अंदर रिकॉर्ड किया जा सके, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेशल अरेंजमेंट जैसे कि कुरियर, कुरियर सर्विस को अपनाने के लिए बोला जा रहा है। और देखिए यहाँ पे जो स्पेशल messenger अरेंजमेंट के बारे में हमने बात किया कि जो रिसीविंग ब्रांचेस होगा वो courier service के थ्रू जो चालान होता है, जो रिकॉर्ड ऑफ ट्रांजेक्शन्स होता है, उसको अपने हेड ब्रांचेस को भेजेगा, ताकि मार्च के अंत में जो गवर्नमेंट के बिहाफ पे पेमेंट कलेक्शन हुआ है उसको इसी फाइनेंशियल ईयर के अंदर, फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के अंदर ही रिकॉर्ड किया जा सके। तो यहाँ पे जो स्पेशल messenger अरेंजमेंट है उसके बारे में यहाँ पे बोला गया है कि जो भी कंसर्न ब्रांचेस है, वैसा ब्रांचेस जो गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन में डील करता है उसको बताने के लिए।
इसके अलावा देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि मार्च 2024 के अंदर जो ट्रांजेक्शन्स हुआ है उसका जो Reporting किया जाएगा नोडल या फोकल पॉइंट ब्रांचेस के द्वारा अप्रैल 2024 में, तो यहाँ पे ना इस सर्कुलर में एक Annex अटैच्ड है, तो उसमें पूरा प्रोसीजर बताया गया है। तो उस प्रोसीजर को फॉलो करके जो भी नोडल या फोकल पॉइंट ब्रांचेस है वो मार्च 2024 के ट्रांजेक्शन्स का Reporting करेगा अप्रैल 2024 में, ठीक है। इन सब के अलावा देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो नोडल या फोकल पॉइंट ब्रांचेस है, जो हेड ब्रांचेस है, वो यहाँ पे दो सेपरेट सेट ऑफ scrolls तैयार करेगा। सेपरेट वो जो रिकॉर्ड ऑफ ट्रांजेक्शन्स होता है वो तैयार करेगा। एक सेट ऑफ स्क्रोल के अंदर जो मार्च 2024 का रेजिडुअल ट्रांजेक्शन्स है उसका डिटेल होगा और दूसरे सेट ऑफ स्क्रोल के अंदर रिकॉर्ड ऑफ ट्रांजेक्शन के अंदर अप्रैल के अंदर जो ट्रांजेक्शन्स हुआ है उसका डिटेल्स होगा। तो यहाँ पे अप्रैल 2024 का जो पहला 10 दिन होगा, जो दस अप्रैल तक यहाँ पे नोडल या फोकल पॉइंट ब्रांचेस को सेपरेट सेट ऑफ scrolls तैयार करना होगा। एक रिलेटेड होगा मार्च 2024 के रेजिडुअल ट्रांजेक्शन से और दूसरा रिलेटेड होगा अप्रैल के अंदर जो ट्रांजेक्शन हुआ है उसको लेकर के, ठीक है। इन सब के अलावा देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि नोडल या फोकल पॉइंट ब्रांचेस को यहाँ पे इस बात को इंश्योर करने के लिए बोला जा रहा है कि जो भी ट्रांजेक्शन्स इसके द्वारा किया जाएगा गवर्नमेंट के बिहाफ पे, revenues collection, tax collection, payment किया जाएगा इकतीस मार्च 2024 तक। तो यहाँ पे इकतीस मार्च 2024 तक जो भी ट्रांजेक्शन्स होगा उसको बोला जा रहा है कि करंट फाइनेंशियल ईयर में ही, मतलब कि फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में ही इसको रिकॉर्ड कर लिया जाए, ये अप्रैल 2024 के ट्रांजेक्शन्स में मिक्स ना हो, इस बात को इंश्योर करने के लिए नोडल या फोकल पॉइंट ब्रांचेस को बोला गया है, ठीक है। और जैसा कि हमने देखा कि मार्च 2024 के रेजिडुअल ट्रांजेक्शन्स के लिए सरकार ने 10 अप्रैल 2024 डेडलाइन फिक्स कर दिया है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि मार्च 2024 से लेकर के 10 अप्रैल 2024 तक जो भी ट्रांजेक्शन्स होगा उसका जो Reporting किया जाएगा ना, तो यहाँ पे Reporting करने के समय में इस बात को ध्यान में रखा जाएगा कि अप्रैल 2024 के अंदर जो ट्रांजेक्शन हुआ है वो मार्च 2024 के रेजिडुअल ट्रांजेक्शन से मिक्स ना हो जाए। तो यहाँ पे अप्रैल 2024 के अंदर जो ट्रांजेक्शन किया गया है Agency बैंक के द्वारा गवर्नमेंट के बिहाफ पे, उसको सेपरेट रखने के लिए बोला गया है मार्च 2024 के रेजिडुअल ट्रांजेक्शन से। ओके, क्लियर हो गया। एप्लीकेबिलिटी का बात करें तो जो भी Agency बैंक्स है उन सबके ऊपर ये जो सर्कुलर है ये एप्लीकेबल होगा। ओके, और जैसा कि मैंने आपको बोला था कि अगर मैं कुछ टर्म नहीं समझा रही हूँ तो वो आने वाले सर्कुलर्स में आपको समझाऊंगी, इसीलिए यहाँ पे नहीं बता रही हूँ, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बस आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये याद रखना है कि मार्च 2024 के रेजिडुअल ट्रांजेक्शन्स के लिए सरकार ने 10 अप्रैल 2024 को डेडलाइन सेट कर दिया है। ओके, आगे बढ़ते हैं।
देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है ये सर्कुलर 20 मार्च 2024 का है। जो भी एजेंसी बैंक्स है वो 31 मार्च 2024 जिस दिन संडे पड़ रहा है उस दिन भी ओपन रहेगा पब्लिक के लिए। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि एजेंसी बैंक होता क्या है। पिछले वाले सर्कुलर में भी हमने देखा था। देखिए एजेंसी बैंक ना कुछ स्पेसिफाइड स्केड्यूल कमर्शियल बैंक होता है जिसको कि Reserve Bank of India authorise करता है। अब किस चीज के लिए आरबीआई इसको ऑथराइज करता है? तो आरबीआई इसको ऑथराइज करता है कि ये सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बिहाफ पे जो बैंकिंग ट्रांजेक्शन्स होता है वो कर सकता है। जैसे कि टैक्स कलेक्ट करना हो गया, उसके बाद रेवेन्यूज कलेक्ट करना हो गया, पेंशनर्स को पेंशन देना हो गया, अलग-अलग गवर्नमेंट स्कीम्स के तहत जो लोगों को सब्सिडीज दिया जाता है वो देना हो गया, इसके अलावा आपका एम्प्लॉयज़ को सैलरी देना हो गया। तो ये सब जो काम है ना वो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बिहाफ पे कौन करता है? एजेंसी बैंक करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जितना भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स आप देख रहे हैं वो सब एजेंसी बैंक्स है और कुछ-कुछ private sector banks agency banks हैं। भारत के अंदर अभी अगर हम बात करें तो टोटल 33 एजेंसी बैंक है। 33 में 12 तो आपका पब्लिक सेक्टर बैंक ही है और जो बचा हुआ है वो सब क्या है? प्राइवेट सेक्टर बैंक्स है। ओके, समझ में आ गया एजेंसी बैंक। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है ना कि जो भी एजेंसी बैंक्स है वो 31 मार्च 2024 जिस दिन संडे पड़ रहा है उस दिन ओपन रहेगा लोगों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए <clears throat> अब हम आते हैं अपने सर्कुलर के ऊपर। सर्कुलर में क्या बोला जा रहा है? <clears throat> देखिए सर्कुलर में क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे भारत सरकार ने सभी बैंकों से रिक्वेस्ट किया है, सभी एजेंसी बैंकों से रिक्वेस्ट किया है कि वो अपने वैसे ब्रांचेस को ओपन रखे 31 मार्च 2024 को, जो कि गवर्नमेंट रिसीट और पेमेंट में डील करता है, ताकि अब देखिए हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है, करंट फाइनेंशियल ईयर है, हालांकि आज तो 1 अप्रैल है तो करंट फाइनेंशियल ईयर अब खत्म हो गया, अब नया फाइनेंशियल ईयर आज से शुरू हो जा रहा है। तो देखिए मतलब जिस दिन मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ मैं उस दिन का बता रही हूँ, आज 1 अप्रैल है, ठीक है। हम I don't know कि आज ये अपलोड होगा या कल अपलोड होगा। तो आ, अभी जो हमारा फाइनेंशियल ईयर था, फाइनेंशियल ईयर 2023-24, तो फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के अंदर जो गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन्स होना था वो फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में ही हो जाए और इसको फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के अंदर ही रिकॉर्ड किया जाए। इस उद्देश्य से ना जो इस फाइनेंशियल ईयर का लास्ट दिन था 31 मार्च 2024, उस दिन तो संडे पड़ रहा था, तो यहाँ पे इसलिए इस दिन भी एजेंसी बैंकों को बोला गया है कि वो अपने सभी ब्रांचेस को जो कि गवर्नमेंट रिसीट और पेमेंट में डील करता है उसको वो ओपन रखे, ठीक है। तो आपको बस सिंपली इतना याद रखना है कि जो भी एजेंसी बैंक्स है उसको यहाँ पे बोला गया है कि अपने सभी ब्रांचेस को जो गवर्नमेंट बिजनेस में डील करता है उसको वो 31 मार्च 2024 जिस दिन संडे पड़ रहा है उस दिन वो ओपन रखे, ठीक है। और यहाँ पे बैंकों को बोला गया है कि इस दिन जो बैंकिंग सर्विसेज अवेलेबल है इसके बारे में वो लोगों को बताए, ठीक है। तो इस सर्कुलर में बस आपको इतना ही याद रखना है कि 31 मार्च 2024 जिस दिन संडे पड़ रहा है उस दिन Agency बैंकों को बोला गया है कि जो भी आ, उनका ऐसा ब्रांच है जो गवर्नमेंट बिजनेस में डील करता है वो ओपन रहे। ओके, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, दूसरे सर्कुलर को देखते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है ये सर्कुलर भी पिछला दो सर्कुलर से रिलेटेड है। 22 मार्च 2024 का ये सर्कुलर है। गवर्नमेंट अकाउंट्स के एनुअल क्लोजिंग को लेकर के ये सर्कुलर है। तो जो करंट फाइनेंशियल ईयर है, फाइनेंशियल ईयर 2023-24, उसके लिए ना स्पेशल मेजर्स अपनाया गया है, कुछ कुछ फैसला लिया गया है, ठीक है। तो उसको हम यहाँ पे देखेंगे। और जैसा कि मैंने आपको बोला था कि ये सर्कुलर भी पिछला दो सर्कुलर से रिलेटेड है, तो आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से ये रिलेटेड है। देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि Agency बैंकों के द्वारा जो भी गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन्स कराया गया है, तो यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए Agency बैंकों के द्वारा जो भी गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन्स कराया गया है उसको इसी फाइनेंशियल ईयर के अंदर रिकॉर्ड किया जा सके। इस उद्देश्य से 31 मार्च 2024 को जो गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन्स होगा तो उसके Reporting के लिए, उसके अकाउंटिंग के लिए कुछ कुछ स्पेशल अरेंजमेंट के बारे में यहाँ पे बोला गया है। सबसे पहले क्या बोला गया है, तो सबसे पहले यहाँ पे बोला गया है कि जो भी Agency बैंक्स है वो अपने डेजिग्नेटेड ब्रांचेस को, डेजिग्नेटेड ब्रांचेस का मतलब यहाँ पे वैसा ब्रांच जो कि गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन्स में डील करता है, तो जो भी Agency बैंक्स है उसको बोला गया है कि वो अपने डेजिग्नेटेड ब्रांचेस को 30 मार्च और 31 मार्च 2024 को, 30 मार्च को सैटरडे है और 31 मार्च को संडे है, तो 30 मार्च और 31 मार्च 2024 को ओपन रखेगा, जो नॉर्मल बैंक का वर्किंग आवर होता है, नॉर्मल वर्किंग आवर तक। और किस चीज के लिए ओपन रखेगा, तो जो ओवर द काउंटर ट्रांजेक्शन्स हैं जो कि गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन से रिलेटेड है उसके लिए ओपन रखेगा। अब देखिए जब हम बात करते हैं ओवर द काउंटर ट्रांजेक्शन के बारे में तो इसका मतलब क्या होता है कि बैंक और कस्टमर के बीच में डायरेक्ट ट्रांजेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे over the counter transaction related to government transaction, इसका मतलब क्या है कि जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है, जो गवर्नमेंट एजेंसीज है, उनके और बैंक के बीच में जो ट्रांजेक्शन होगा उसके लिए, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर पैराग्राफ को एक बार और मैं पढ़ देती हूँ। यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो भी Agency बैंक्स है वो अपने डेजिग्नेटेड ब्रांचेस को ओपन रखेगा ओवर द काउंटर ट्रांजेक्शन के लिए, जो कि गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन से रिलेटेड है, जो बैंक का नॉर्मल वर्किंग आवर होता है, नॉर्मल वर्किंग आवर तक 30 मार्च और 31 मार्च 2024 को। ओके, यहाँ पे दो दिन का हम बात करें, पिछले वाले सर्कुलर में हमने 31 मार्च 2024 को देखा था कि संडे है तो उस दिन Agency बैंक अपना ब्रांच को ओपन रखेगा जो कि गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन में डील करता है। यहाँ पे हम 30 मार्च और 31 मार्च का बात कर रहे हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पे आ, क्या बोला जा रहा है कि NEFT, national electronic fund transfer, और जो real time gross settlement RTGS system है, एनईएफटी और आरटीजीएस सिस्टम के थ्रू जो भी ट्रांजेक्शन होता है वो जैसे होता है वैसे होते रहेगा अप टू 2400 आवर्स तक, यानी कि 31 मार्च 2024 के मिडनाइट तक, यानी कि रात 12 बजे तक एनईएफटी और आरटीजीएस सिस्टम के थ्रू जो ट्रांजेक्शन हैं वो होता रहेगा, ठीक है।
आगे देखते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे 30 मार्च और 31 मार्च 2024 को एजेंसी बैंकों के ब्रांचेस के द्वारा जो गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन में डील करता है उसके द्वारा ना स्पेशल क्लियरिंग सेशन कंडक्ट किया जाएगा। इस स्पेशल क्लियरिंग सेशन के अंदर स्पेसिफिकली गवर्नमेंट चेक्स को क्लियर किया जाएगा, ठीक है। तो 30 मार्च और 31 मार्च 2024 को गवर्नमेंट चेक्स के क्लियरिंग के लिए स्पेशल क्लियरिंग सेशन कंडक्ट किया जाएगा। और यहाँ पे एजेंसी बैंकों को बोला गया है कि ये जो स्पेशल क्लियरिंग सेशन होगा इसमें ये सभी चेक जो कि गवर्नमेंट अकाउंट से रिलेटेड है उसको ये प्रेजेंट करे क्लियरिंग के लिए। अब यहाँ पे स्पेशल क्लियरिंग सेशन के दौरान कब चेक प्रेजेंट करना है क्लियरिंग के लिए, और अगर कोई चेक है जो कि अनपेड रिटर्न हो जाता है, क्लियर नहीं होता है, तो उसके बारे में बैंक को कब इन्फॉर्म किया जाएगा। तो इन सब चीज़ों को लेकर के यहाँ पे बोला गया है कि बाद में बैंकों को इन सब चीज़ों के बारे में कि कब चेक प्रेजेंट करना है, कब उसको इन्फॉर्म किया जाएगा कि कोई चेक चेक अनरिटर्न है, उसके बारे में बैंकों को बाद में बता दिया जाएगा, ठीक है। इन सब के अलावा देखिए यहाँ पे और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन्स का Reporting होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को, इसके लिए जो Reporting विंडो का टाइमलाइन है उसको एक्सटेंड कर दिया गया है, इंक्लूडिंग जो जीएसटी, जो आपका टिन 2.0 है, जो टैक्स इंफॉर्मेशन नेटवर्क है, बेसिकली ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का एक ऑफिशियल पोर्टल है। तो यहाँ पे टिन 2.0 से रिलेटेड जो भी डेटा है, जो भी फाइल है, जो आइस गेट है, बेसिकली जो Indian customs electronic data interchange gateway है, जो कि बेसिकली एक नेशनल पोर्टल है सीबीआईसी का, तो यहाँ पे आइस गेट से रिलेटेड जो फाइल है, जो ई रिसीट लगेज फाइल है, तो यहाँ पे इसको भी अपलोड करने का, इन सबको भी अपलोड करने का जो Reporting विंडो होता है उसके टाइमलाइन को बढ़ा दिया गया है। 31 मार्च 2024 का जो Reporting विंडो रहेगा वो अगले दिन 1 अप्रैल 2024 के दोपहर तक, यानी कि 12 बजे तक ये ओपन रहेगा, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और यहाँ पे एजेंसी बैंकों को बोला गया है कि इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए जो भी रिलेटेड स्टेक होल्डर है उन लोगों को इसके बारे में बताने के लिए, ठीक है। एप्लीकेबिलिटी आपको समझ में आई आ ही गया होगा, जो भी एजेंसी बैंक्स है उन सबके ऊपर ये जो सर्कुलर है ये एप्लीकेबल होगा, ठीक है। तो ये हमने कुछ सर्कुलर देखे जो कि एक दूसरे से रिलेटेड था। अब यहाँ पे दो तीन पॉइंट है जो मैं आपको यहाँ पे फिर से बोलना चाहती हूँ। सबसे पहला तो 31 मार्च 2024 के रेजिडुअल ट्रांजेक्शन्स के लिए आ, सरकार ने 10 अप्रैल 2024 को डेडलाइन सेट कर दिया है, ठीक है। उसके बाद क्या था कि 31 मार्च 2024 जिस दिन संडे पड़ रहा है, तो जो कि फाइनेंशियल ईयर 2023-24 का अंतिम दिन है, तो जो भी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन होना है फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में, वो इसी का फाइनेंशियल ईयर के अंदर हो जाए और उसको इसी फाइनेंशियल ईयर के अंदर रिकॉर्ड किया जा सके, इस उद्देश्य से 31 मार्च 2024 जिस दिन संडे पड़ रहा है उस दिन जितना भी एजेंसी बैंक का ब्रांचेस है जो कि गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन में डील करता है वो ओपन रहेगा पब्लिक के लिए। और उसके बाद यहाँ पे क्या बोला जा रहा था कि जो 30 मार्च और 31 मार्च 2024 है, 30 मार्च और 31 मार्च 2024 को जो भी Agency बैंक है वो अपना डेजिग्नेटेड ब्रांचेस ओपन रखेगा नॉर्मल वर्किंग आवर तक ओवर द काउंटर ट्रांजेक्शन्स के लिए, जो कि गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन से रिलेटेड है। ओके, और साथ ही में जो Reporting होता है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन्स का आरबीआई को, और जो GST, TIN 2.0, ice gate, e receipt, luggage file upload किया जाता है, उसके लिए Reporting विंडो जो है 31 मार्च 2024 का, वो अगले दिन 1 अप्रैल 2024 के 12 बजे तक ओपन रहेगा। ठीक है, तो ये सब जो पिछला तीन सर्कुलर हमने पढ़ा था उसका कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और अब अपने दूसरे सर्कुलर को देखते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है ये सर्कुलर 22 मार्च 2024 का है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भारत के अंदर कुछ जिला है, कुछ डिस्ट्रिक्ट है जिसके अंदर जो लीड बैंक रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना उसमें बदलाव किया है। तो यहाँ पे इस सर्कुलर को समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि लीड बैंक रिस्पॉन्सिबिलिटी होता क्या है, लीड बैंक क्या होता है। ठीक है, तो देखिए 1969 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा लीड बैंक स्कीम को इंट्रोड्यूस किया गया था इस उद्देश्य के साथ कि भारत में जो रूरल, जो सेमी अर्बन एरियाज हैं, जो ग्रामीण इलाका है, जो अर्ध शहरी एरियाज है, वहां पे लोगों को जो बैंकिंग सर्विसेज मिल रहा है उसको इम्प्रूव किया जा सके, वहां पे लोगों को जो क्रेडिट फैसिलिटी मिल रहा है उसको इम्प्रूव किया जा सके, लोगों को आसानी से बैंकिंग सर्विसेज मिल सके, लोगों को आसानी से क्रेडिट फैसिलिटी मिल सके। इस उद्देश्य के साथ लीड बैंक स्कीम को 1969 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भारत के अंदर इंट्रोड्यूस किया था। इस स्कीम के तहत होता क्या है, तो इस स्कीम के तहत भारत के अंदर जितना भी डिस्ट्रिक्ट है, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक पर्टिकुलर कमर्शियल बैंक को लीड बैंक के तौर पे चुना जाता है, जितना भी डिस्ट्रिक्ट है। और जनरली देखिए लीड बैंक कौन होता है, मान लीजिए कि एक डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, और उसमें let's say कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का बहुत ज़्यादा ब्रांच है, तो उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर ना यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को लीड बैंक के तौर पे चुना जाता है। और लीड बैंक के तौर पे करता क्या है ये, तो लीड बैंक के तौर पे उस जिला के अंदर जो दूसरा क्रेडिट इंस्टीट्यूशन होता है ना, उसके द्वारा जो भी प्रयास किया जाता है कि उस जिला जिला के अंदर अलग अलग जो सेक्टर है, जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, जो एमएससी सेक्टर है, दूसरा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है, वहाँ पे क्रेडिट फ्लो को बढ़ाने के लिए उन सब क्रेडिट इंस्टीट्यूशन के द्वारा जो भी प्रयास किया जाता है ना, तो लीड बैंक उन सभी प्रयासों को देखता है, उसको मॉनिटर करने का काम करता है। समझ में आ गया लीड बैंक क्या होता है। अब हम आते हैं अपने सर्कुलर के ऊपर। अब आपको ये सर्कुलर आसानी से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या किया गया है, यहाँ पे भारत के अंदर कुछ जिला है उसमें जो लीड बैंक रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको रीअसाइन किया गया है। यानी कि कुछ जिला है जहाँ पे जो लीड बैंक को अपॉइंट किया गया था, तो जिन बैंकों को अपॉइंट किया गया था उसको हटा करके दूसरे बैंकों को लीड बैंक के तौर पे अपॉइंट किया गया है कुछ जिला के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम देखते हैं कि कौन कौन से जिला के अंदर जो लीड बैंक रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसमें बदलाव किया गया है। तो सबसे पहले देखिए केरल का दो जिला है, एर्नाकुलम और इडुक्की, तो इसके लिए लीड बैंक रिस्पॉन्सिबिलिटी अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सौंपा गया है। पहले इन दोनों जिला के अंदर Union Bank of India lead bank के तौर पे काम कर रहा था, लेकिन अब इन दोनों जिला के अंदर, केरल के अंदर जो जिला है एर्नाकुलम और इडुक्की, इसके, इसके अंदर अब State Bank of India lead bank के तौर पे काम करेगा। ओके, उसके बाद मध्य प्रदेश के अंदर एक जिला है सिवनी, तो इसके लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को लीड बैंक के तौर पे चुना गया है। पहले इस जिला के अंदर Central Bank of India lead bank के तौर पे काम करता था। ओके, इसके बाद देखिए महाराष्ट्र के अंदर दो जिला है, एक तो मुंबई सिटी और एक मुंबई सब अर्बन, मुंबई उपनगर जिसको बोलते हैं। तो यहाँ पे इन दोनों जिला के लिए बैंक ऑफ बड़ौदा को लीड बैंक रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपा गया है, या बैंक ऑफ बड़ौदा को लीड बैंक के तौर पे चुना गया इन दोनों जिला के लिए। पहले इन दोनों जिला के अंदर Bank of India lead bank के तौर पे काम करता था। ओके, इसके बाद देखिए यहाँ पे, तमिलनाडु का एक जिला है सेलम, तो इसके लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को लीड बैंक के तौर पे चुना गया है। इस जिला के अंदर पहले इंडियन बैंक लीड बैंक के तौर पे काम करता था। ठीक है, तो एक बार आप चाहें तो इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो ये सब कुछ जिला है जिसके अंदर लीड बैंक रिस्पॉन्सिबिलिटी को रीअसाइन किया गया है। ओके, अब देखिए यहाँ पे जो भी चेंजेस के बारे में हमने बात किया वो 1 अप्रैल 2024 से प्रभावी हो जाएगा। पूरे देश के अंदर जो दूसरा जिला है उसके लिए जो लीड बैंक्स है उसमें किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया गया है। ओके, तो ये हो गया हमारा एक सर्कुलर। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे सर्कुलर को पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है ये सर्कुलर 27 मार्च 2024 का है और ये आपको थोड़ा सा टेक्निकल लग सकता है, तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे धीरे समझाऊंगी। I hope आपको समझ में आएगा ये सर्कुलर। पहले थोड़ा सा हम बेसिक देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए ये सर्कुलर किस चीज़ से रिलेटेड है। ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स के अंदर रेगुलेटेड एंटिटीज के द्वारा, जो बैंक्स है जो नॉन बैंक्स है उसके द्वारा जो इन्वेस्टमेंट किया जाता है ना, उसको लेकर के ये पर्टिकुलर सर्कुलर है। और देखिए दिसंबर 2023 में पिछले साल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सेम टॉपिक के ऊपर जो रेगुलेटेड एंटिटीज के द्वारा ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड में निवेश किया जाता है उसको लेकर के सर्कुलर इशू किया था। तो यहाँ पे बेसिकली वो जो सर्कुलर इशू हुआ था ना उसी को क्लेरिफाई किया गया, उसमें कुछ चीजों को यहाँ पे क्लेरिफाई किया गया है, ठीक है। तो सर्कुलर में क्या बोला गया है ये समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स होता क्या है, एआईएफ होता क्या है। देखिए ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड या AIF privately pooled investment vehicle है। ये क्या करता है, ये कुछ चुनिंदा लोगों से, और बेसिकली ये चुनिंदा लोग कौन होते हैं, हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल, उसके बाद जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होता है वो सब होता है, ठीक है। तो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड क्या करता है, ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड जो है ये एक प्राइवेटली पूल्ड इन्वेस्टमेंट व्हीकल है जो कि ऑल्टरनेटिव एसेट क्लासेस, जो नॉर्मल एसेट क्लासेस है जैसे कि बॉन्ड्स हो गया, इक्विटी शेयर हो गया, इन सब में नहीं, ऑल्टरनेटिव एसेट क्लासेस जैसे कि प्राइवेट इक्विटी, कोई प्राइवेट कंपनी है इसमें ये निवेश करता है, कोई वेंचर कैपिटल है, कोई स्टार्टअप है जिसमें पोटेंशियल है कि ये बहुत बड़ा कंपनी बन सकता है आगे जा करके, तो उसमें ये निवेश करता है। हेज फंड्स में ये निवेश करता है जहाँ पे जो भी रिस्क रहता है उसको कम करके रिटर्न जनरेट करने पे फोकस किया जाता है। रियल एस्टेट में ये निवेश करता है, कमोडिटीज़ में ये निवेश, निवेश करता है, डेरिवेटिव्स में ये निवेश करता है। तो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड बेसिकली क्या है, ये एक प्राइवेटली पूल्ड इन्वेस्टमेंट व्हीकल है। ये लोगों से पैसा कलेक्ट करता है। और ध्यान दीजिएगा कि जैसा म्यूचुअल फंड होता है ना, म्यूचुअल फंड में क्या है, रिटेल इन्वेस्टर जो रहता है, जैसे कि हम हो गए, आप हो गए, हम लोग कम पैसा निवेश करते हैं, तो म्यूचुअल फंड में कोई भी निवेश कर सकता है। लेकिन ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड में कोई भी निवेश नहीं कर सकता है। इसमें बस जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल होता है, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होता है, वो लोग ही निवेश करता है। तो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड वैसे इन्वेस्टर से पैसा कलेक्ट करता है और फिर उस पैसे को वो ऑल्टरनेटिव एसेट क्लासेस जैसे कि private equity, venture capital, hedge funds, real estate, commodities, derivatives, इन सब में निवेश करने का काम करता है। ओके, और जैसे कि पहले ही मैंने बोला था कि इसमें रिटेल इन्वेस्टर्स निवेश नहीं करता है, जनरली हाई नेटवर्थ जो इंडिविजुअल है और जो इंस्टीट्यूशंस है वो एआईएफ के अंदर निवेश करता है, क्योंकि यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट का अमाउंट होता है ना वो थोड़ा सा बड़ा होता है। अगर आप इसको नॉर्मल इन्वेस्टमेंट से कंपेयर करेंगे तो इन्वेस्टमेंट का जो अमाउंट होता है ना वो यहाँ पे बड़ा होता है, ठीक है। और देखिए जो एआईएफ है उसको सेबी रेगुलेट करता है, securities and exchange board of India. SEBI alternative investment funds regulations 2012 के तहत, और हमारे देश के अंदर ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड को एज अ ट्रस्ट के तौर पे सेटअप किया जा सकता है, कंपनी के तौर पे सेटअप किया जा सकता है, या एक लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के तौर पे या कॉर्पोरेट बॉडी के तौर पे सेटअप किया जा सकता है, ठीक है। तो I hope आपको एक ओवरऑल ओवरऑल आइडिया आ गया होगा कि ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स होता क्या है। ये बड़े-बड़े इन्वेस्टर से पैसा कलेक्ट करता है और फिर इसको ऑल्टरनेटिव एसेट क्लासेस जैसे कि private equity, venture capital, hedge funds, real estate, commodities, derivatives, इन सब में निवेश करता है। ओके, अब हम आते हैं अपने सर्कुलर के ऊपर। तो देखिए जो रेगुलेटेड एंटिटीज है ना, जो बैंक है, नॉन बैंक है, वो सब क्या करता है, हमसे पैसा लेता है और फिर वो अलग-अलग चीजों में पैसा को लगाता है, निवेश करता है। तो यहाँ पे रेगुलेटेड एंटिटीज अपने इन्वेस्टमेंट के पार्ट के तौर पे जो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड होता है ना उसके यूनिट में भी निवेश करता है, ठीक है। अब यहाँ पे आरबीआई ने क्या नोटिस किया, आरबीआई ने नोटिस किया ना कि रेगुलेटेड एंटिटीज और ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड के अंदर कुछ ऐसा ट्रांजेक्शन हो रहा है जो कि सही नहीं है। अब यहाँ पे किस तरह का ट्रांजेक्शन का बात हो रहा है, तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है ना, रेगुलेटेड एंटिटीज किसी बोरोवर को, let's say कि यहाँ पे बोरोवर कंपनी है, किसी बोरोवर को डायरेक्ट लोन देने के बजाय ना वो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड के यूनिट में निवेश कर रहा है और फिर ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड जो है उस पर्टिकुलर बोरोवर को लोन दे रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे कि मान लीजिए कि एग्जांपल से समझते हैं तब आपको ये क्लियर होगा। मान लीजिए कि कोई बैंक है, बैंक ने एक कंपनी को लोन दिया, ठीक है। अब वो कंपनी बैंक करप्ट हो गया, वो बैंक को लोन वापस नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे बैंक क्या करता है, बैंक ना कुछ पैसा एआईएफ के यूनिट में निवेश करता है और फिर ये एआईएफ क्या करता है ना, उस कंपनी को लोन देता है इन्वेस्टमेंट के तौर पे। और फिर वो कंपनी क्या करता है, उस कंपनी ने जो बैंक से पैसा उधार लिया था, जो उसको नहीं चुका पा रहा था, बैंक कंपनी उस बैंक को पैसा चुका देता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे लोन का एवरग्रीनिंग हो रहा है, मतलब कि यहाँ पे पुराने लोन को चुकाने के लिए नया लोन दिया जा रहा है। तो जिस तरीके से ये एवरग्रीनिंग हो रहा है ना, वो सही नहीं है। तो इसको यहाँ पे आरबीआई ने इसके ऊपर आरबीआई ने यहाँ पे फोकस किया है, ठीक है। और इसको लेकर के दिसंबर 2023 में इंस्ट्रक्शन जारी किया गया था। यहाँ पे रेगुलेटेड एंटिटी को बोला गया था कि जब भी रेगुलेटेड एंटिटीज के द्वारा ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड में निवेश किया जाएगा तो इन इंस्ट्रक्शंस को उसको मानना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि दिसंबर 2023 के अंदर जो इंस्ट्रक्शन जारी किया गया था, उसी इंस्ट्रक्शंस को यहाँ पे क्लेरिफाई किया गया है, उस, उसमें कुछ चीज़ों को ऐड किया गया है। तो करेंट सर्कुलर को पढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि दिसंबर 2023 में जो सर्कुलर इशू किया गया था उसमें कौन-कौन सा इंस्ट्रक्शन जारी किया गया था। तो सभी इंस्ट्रक्शंस को हम यहाँ पे नहीं देखने वाले हैं, जो करेंट सर्कुलर से रिलेटेड इंस्ट्रक्शन है उसी को हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पे ये बोला गया था कि रेगुलेटेड एंटिटी किसी भी एआईएफ के ऐसे स्कीम में निवेश नहीं करेगा जिसने डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में निवेश किया हुआ है। यहाँ पे डेटर कंपनी का मतलब ऐसा कंपनी से है जिसको कि रेगुलेटेड एंटिटी ने करंट बेसिस पे लोन दिया है, या फिर पिछले 12 महीने में उसके साथ कोई लोन एग्रीमेंट हुआ है, या फिर पिछले 12 महीने में रेगुलेटेड एंटिटी ने उस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट किया है। तो क्या बोला गया था कि रेगुलेटेड एंटिटी किसी भी एआईएफ के ऐसे स्कीम में निवेश नहीं करेगा जिसने डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में निवेश किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे और कौन-कौन सा इंस्ट्रक्शन था दिसंबर 2023 के सर्कुलर में। अगर कोई एआईएफ स्कीम है जिसमें कि ऑलरेडी रेगुलेटेड एंटिटी इन्वेस्टर है और वो एआईएफ स्कीम रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में निवेश करता है, तो यहाँ पे जिस दिन वो एआईएफ स्कीम रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में निवेश करता है उसके 30 दिन के अंदर रेगुलेटेड एंटिटी को उस एआईएफ स्कीम से अपना पैसा बाहर निकाल लेना है, जो उसका इन्वेस्टमेंट है उसको लिक्विडेट कर देना है, यानी कि उसका जो होल्डिंग है एआईएफ स्कीम के अंदर उसको सेल कर देना है, ठीक है। और देखिए सर्कुलर तो अभी आया था, दिसंबर में आया था, उससे पहले अगर कोई रेगुलेटेड एंटिटी पहले से ही किसी एआईएफ स्कीम के अंदर इन्वेस्टेड है और उस एआईएफ स्कीम ने उस रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में निवेश किया हुआ है, तो इस केस में जिस डेट को ये सर्कुलर आया था उसके 30 दिन के अंदर रेगुलेटेड एंटिटी को बोला गया था कि वो अपना इन्वेस्टमेंट लिक्विडेट कर ले, ठीक है।
इसके अलावा देखिए जैसे शेयर्स होता है तो शेयर्स को सेल करना, उसको बाय करना बहुत ईजी होता है, लेकिन जब हम बात करते हैं एआईएफ के बारे में ना, तो इसमें जो इन्वेस्टमेंट रहता है ना उसको लिक्विडेट करना इतना आसान नहीं होता है। तो अगर जो टाइम लिमिट है उस टाइम लिमिट के अंदर कोई रेगुलेटेड एंटिटी अपना इन्वेस्टमेंट लिक्विडेट नहीं कर पाता है, ठीक है, तो कोई रेगुलेटेड एंटिटी है उसने एआईएफ स्कीम के अंदर निवेश किया हुआ है और उस एआईएफ स्कीम ने रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में निवेश किया है, तो ये तो नियम का उल्लंघन ऐसा नहीं होना चाहिए, तो रेगुलेटेड एंटिटी को अपना इन्वेस्टमेंट लिक्विडेट करना होगा। अब वो अगर टाइम लिमिट के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट लिक्विडेट नहीं कर पाता है तो इस केस में रेगुलेटेड एंटिटी ने जितना पैसा उस एआईएफ स्कीम के अंदर निवेश किया है उसका हंड्रेड परसेंट यानी कि उतना पैसा उसको अलग से कैपिटल के तौर पे रखना होगा रिस्क को कवर करने के लिए, ठीक है। एक इंस्ट्रक्शन ये था। इसके बाद यहाँ पे ये भी बोला गया था कि अगर कोई रेगुलेटेड एंटिटी है उसने एआईएफ स्कीम के किसी सब ऑर्डिनेटेड यूनिट में निवेश किया हुआ है और वो प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल को फॉलो करता है। प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल में क्या होता है कि जो भी इन्वेस्टर रहता है उसको दो भाग में बांट दिया जाता है, सीनियर इन्वेस्टर और जूनियर इन्वेस्टर, और जो भी रिटर्न होता है ना वो पहले सीनियर इन्वेस्टर को दिया जाता है फिर जूनियर इन्वेस्टर को दिया जाता है। तो अगर कोई रेगुलेटेड एंटिटी है जिसने एआईएफ स्कीम के सब ऑर्डिनेटेड यूनिट में निवेश किया हुआ है जो कि प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल को फॉलो करता है, तो इस केस में जितना इन्वेस्टमेंट है उतना पैसा रेगुलेटेड एंटिटी को कैपिटल फंड से डिडक्ट करना होगा, ठीक है। तो ये सब कुछ कुछ इंस्ट्रक्शंस है जो कि दिसंबर 2023 के सर्कुलर में आरबीआई ने जारी किए थे। अब हम आते हैं अपने करंट सर्कुलर के ऊपर। तो करंट सर्कुलर में क्या बोला जा रहा है कि जो भी इंस्ट्रक्शंस हमने देखा उसको जो रेगुलेटेड एंटिटी के द्वारा इंप्लीमेंट किया जाता है उसमें एक यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए और अलग-अलग स्टेक होल्डर के द्वारा जो कुछ-कुछ कंसर्न जाहिर किया गया था उसको एड्रेस करते हुए यहाँ पे आरबीआई ने कुछ चीज़ों को क्लैरिफाई किया है। सबसे पहले तो यहाँ पे आरबीआई ने क्या बोला है कि पैराग्राफ टू वन के अंदर जो डाउन स्ट्रीम इन्वेस्टमेंट है, जो हमने देखा था कि रेगुलेटेड एंटिटी किसी भी एआईएफ स्कीम, किसी भी ऐसे एआईएफ स्कीम के अंदर निवेश नहीं करेगा जिसने कि रेगुलेटेड एंटिटी के ही डेटर कंपनी में निवेश किया हुआ है। तो यहाँ पे उसको लेकर के बोला जा रहा है कि अगर कोई एआईएफ स्कीम है, ठीक है, उसने रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी के इक्विटी शेयर्स में निवेश किया हुआ है सिर्फ, तो इस केस में ना रेगुलेटेड एंटिटी के ऊपर प्रतिबंध नहीं लगता है। इस केस में रेगुलेटेड एंटिटी उस एआईएफ स्कीम के अंदर निवेश कर सकता है। कोई एआईएफ स्कीम है उसने किसी रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी के सिर्फ इक्विटी शेयर में निवेश किया हुआ है, तो इस केस में रेगुलेटेड एंटिटी उस एआईएफ स्कीम के अंदर निवेश कर सकता है, ठीक है। हालांकि अगर एआईएफ स्कीम ने रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में किसी और तरीके का इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, जैसे कि जो हाइब्रिड इंस्ट्रूमेंट होता है उसमें इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, हाइब्रिड इंस्ट्रूमेंट का एग्जांपल जैसे कि कन्वर्टेबल बॉन्ड्स हो गया, उसमें इन्वेस्ट किया हुआ है, तो इस केस में फिर रेगुलेटेड एंटिटी वैसे एआईएफ स्कीम के अंदर निवेश नहीं कर सकता है। पहला पॉइंट समझ में आ गया, ठीक है।
इसके बाद देखिए क्या बोला जा रहा है, इसके बाद बोला जा रहा है कि पैराग्राफ टू थ्री के अंदर जो प्रोविजनिंग है, पैराग्राफ टू थ्री के अंदर क्या बोला गया था, पैराग्राफ टू थ्री के अंदर बोला गया था कि अगर रेगुलेटेड एंटिटी जो टाइम लिमिट है उसमें अपना इन्वेस्टमेंट लिक्विडेट नहीं कर पाता है तो जितना पैसा उसने निवेश किया है उसका हंड्रेड परसेंट उसको अलग से कैपिटल के तौर पे रखना होगा, ठीक है। तो इस चीज को ना यहाँ पे क्लेरिफाई किया गया है। यहाँ पे क्या बोला गया है ना, इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पे क्या बोला गया है ना कि मान लीजिए कि कोई रेगुलेटेड एंटिटी है, उसने एआईएफ स्कीम में एक लाख रुपए निवेश किया, ठीक है। उस एआईएफ स्कीम ने रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में पचास हजार रुपए निवेश किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे रेगुलेटेड एंटिटी को नियम के अनुसार तो ऐसे एआईएफ स्कीम के अंदर पैसा निवेश नहीं करना चाहिए, लेकिन अब तो पैसा उसने निवेश कर दिया है तो उसको तीस दिन के अंदर जो उसका पैसा है, रेगुलेटेड एंटिटी का इन्वेस्टमेंट है, उसको वो लिक्विडेट करना होगा। अब वो लिक्विडेट नहीं कर पाता है तो इस केस में ना उसको ये पूरा एक लाख रुपए अलग से कैपिटल के तौर पे नहीं रखना होगा। एआईएफ स्कीम ने रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में सिर्फ पचास हजार रुपए निवेश किया है तो सिर्फ पचास हजार रुपया ही जो रेगुलेटेड एंटिटी है उसको अलग से कैपिटल के तौर पे रखना होगा। यही यहाँ पे बोला जा रहा है। क्या बोला जा रहा है कि रेगुलेटेड एंटिटी का जो इन्वेस्टमेंट होगा एआईएफ स्कीम के अंदर, तो यहाँ पे पूरा जो इन्वेस्टमेंट होगा उतना अलग से पैसा नहीं रखना है कैपिटल के तौर पे। यहाँ पे एआईएफ स्कीम ने रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में जितना पैसा निवेश किया होगा सिर्फ उतना पैसा ही अलग से कैपिटल के तौर पे रखना है रिस्क को कवर करने के लिए, ठीक है। समझ में आ गया। Entire investment of the RE क्या बोला गया है आ, आ, यहाँ पे देखिए, shall be required only to the extent of investment by the RE in the AIF scheme, which is further investment invested by the AIF in the debtor company and not on the entire investment of the RE in the AIF scheme. Okay, तो जितना पैसा एआईएफ स्कीम ने रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में निवेश किया है सिर्फ उतना ही पैसा रेगुलेटेड एंटिटी को अलग से कैपिटल के तौर पे रखना होगा अगर वो अपने इन्वेस्टमेंट को with in given time liquidate नहीं कर पाता है तो, ठीक है, समझ में आ गया। और पहले जो था दिसंबर 2023 में जो सर्कुलर इशू किया गया था उसमें ना हंड्रेड परसेंट प्रोविजनिंग के बारे में बोला गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि पैराग्राफ थ्री जो है सर्कुलर का, पैराग्राफ थ्री में बेसिकली क्या बोला जा रहा था, पैराग्राफ थ्री में बोला जा रहा था कि अगर रेगुलेटेड एंटिटी ने एआईएफ स्कीम के किसी सब ऑर्डिनेटेड यूनिट में निवेश किया है जो कि प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल को फॉलो करता है, तो इस केस में उतना उसने जितना पैसा निवेश किया है उतना उसको अपने कैपिटल फंड से डिडक्ट करना होगा। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर जो एआईएफ है जिसमें, जिसके सब ऑर्डिनेटेड यूनिट में रेगुलेटेड एंटिटी ने निवेश किया है, जो कि प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल को फॉलो करता है, तो अगर उस एआईएफ ने रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में निवेश नहीं किया होगा तो इस केस में ना फिर ये सर्कुलर उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर उस एआईएफ स्कीम ने रेगुलेटेड एंटिटी के डेटर कंपनी में निवेश किया होगा तो फिर इस केस में जो पैराग्राफ टू है सर्कुलर का, जिसमें बेसिकली बोला गया है इन्वेस्टमेंट को लिक्विडेट करने के बारे में विद इन गिवन टाइम, तो फिर वो उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, फिर से यहाँ पे पैराग्राफ थ्री से रिलेटेड पॉइंट है जो हमने बात किया था कि अगर कोई रेगुलेटेड एंटिटी है जिसने कि एआईएफ स्कीम के सब ऑर्डिनेटेड यूनिट में निवेश किया है जो कि प्रायोरिटी डिस्ट्रीब्यूशन मॉडल को फॉलो करता है, तो जितना उसने निवेश किया है उतना उसको अपने कैपिटल फंड से डिडक्ट करना होगा। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ये जो पैसा डिडक्ट होगा ये सिर्फ ये दोनों ही tier one tier two capital से इक्वली डिडक्ट होगा। ठीक है, ये यहाँ पे बोला जा रहा है। इन सब के अलावा देखिए रेगुलेटेड एंटिटीज इनडायरेक्टली एआईएफ के अंदर निवेश कर सकता है। रेगुलेटेड एंटिटीज का जो इन्वेस्टमेंट होगा एआईएफ के अंदर, अगर वो इंटरमीडिएट्स के थ्रू होता है, fund of fund, mutual fund के थ्रू होता है ना, तो इस केस में ये सर्कुलर एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर वो डायरेक्ट कोई रेगुलेटेड एंटिटी है, कोई बैंक है, वो डायरेक्ट किसी एआईएफ स्कीम के अंदर निवेश करता है तो उसके ऊपर ये सर्कुलर एप्लीकेबल होगा उस केस में। लेकिन अगर वो इनडायरेक्टली निवेश करता है, रेगुलेटेड एंटिटी ने, कोई बैंक है उसने म्यूचुअल फंड में पैसा निवेश किया है, अब वो म्यूचुअल फंड किसी एआईएफ स्कीम के अंदर निवेश कर रहा है और उस एआईएफ स्कीम ने उस बैंक के डेटर कंपनी में निवेश किया है, तो इस केस में ये सर्कुलर एप्लीकेबल नहीं होगा। ठीक है, यही यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर regulated entity fund of funds, mutual funds के थ्रू एआईएफ के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है तो इस केस में ये सर्कुलर उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। ठीक है, समझ में आ गया। इन सब के अलावा देखिए यहाँ पे जो भी इंस्ट्रक्शंस के बारे में हमने बात किया है वो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के सेक्शन 21 और 35 ए और सेक्शन 56 के तहत जारी किया गया है। Reserve bank of India act 1934 के चैप्टर थ्री बी के तहत जारी किया गया है और नेशनल हाउसिंग बैंक एक्ट 1987 के सेक्शन थर्टी ए, थर्टी टू और थर्टी थ्री के तहत जारी किया गया है। एप्लीकेबिलिटी के बारे में बात करें तो जो भी कमर्शियल बैंक्स हैं including small finance bank, local areas bank, regional rural banks, उन सबके ऊपर एप्लीकेबल होगा। Urban cooperative bank, state cooperative bank, central cooperative bank सबके ऊपर एप्लीकेबल होगा। ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और जो भी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज है इंक्लूडिंग हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज, उन सबके ऊपर एप्लीकेबल होगा। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं और दूसरे सर्कुलर को देखते हैं।
देखिए यहाँ पे हमारे पास जो सर्कुलर है ये सर्कुलर 27 मार्च 2024 का है। 27 मार्च 2024 का ये सर्कुलर है। इसमें क्या बोला जा रहा है कि जो करेंसी चेस्ट होता है वो 31 मार्च 2024 को भी ऑपरेशनल रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि करेंसी चेस्ट होता क्या है। देखिए करेंसी चेस्ट एक ऐसा जगह होता है जहां पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बैंकों के लिए और एटीएम के लिए पैसा रखता है, ठीक है। पैसा को स्टॉक करके रखता है, जो करेंसी नोट्स होता है, कॉइन्स होता है, उसको स्टोर करके रखता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कुछ स्केड्यूल बैंक को ऑथराइज करता है और उन स्केड्यूल बैंक के अंदर करेंसी चेस्ट को स्टैब्लिश किया जाता है। तो जो करेंसी चेस्ट होता है जो कि स्केड्यूल बैंक के अंदर होता है ना, उसको मॉनिटर आरबीआई करता है और आरबीआई का जो रिप्रेजेंटेटिव रहता है वो समय समय पे इसको इंस्पेक्ट भी करता है, ठीक है। जब भी नए करेंसी नोट को प्रिंट किया जाता है तो सबसे पहले ये करेंसी चेस्ट में भेजा जाता है और फिर जो भी करेंसी चेस्ट का होल्डिंग बैंक रहता है, जिस बैंक के अंदर करेंसी चेस्ट रहता है, वो बैंक ना उस एरिया के अंदर जो दूसरा बैंक है उसको फिर उन नोटों को डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो ये बेसिकली कैश डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर के तौर पे काम करता है। अ, उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर कोई एरिया है, उसमें एक बैंक है, वहां पे करेंसी चेस्ट है, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर जो दूसरा बैंक का ब्रांचेस है उसको ये बैंक नोट डिस्ट्रीब्यूट करने का, रूपी कॉइन्स डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करता है, ठीक है। करेंसी चेस्ट समझ में आ गया। अब देखिए इस सर्कुलर में क्या बोला जा रहा है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि भारत सरकार ने, जैसा कि पहले ही हमने देख लिया था कि भारत सरकार ने यहाँ पे क्या बोला है कि 31 मार्च 2024 जिस दिन संडे पड़ रहा है उस दिन वो सभी ब्रांचेस जो कि गवर्नमेंट रिसीट और पेमेंट में डील करता है वो ओपन रहेगा, ताकि फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के अंदर जो ट्रांजेक्शन होना है वो इसी फाइनेंशियल ईयर के अंदर हो जाए और उसको इसी फाइनेंशियल ईयर के अंदर रिकॉर्ड कर लिया जाए। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जो ये गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन होगा 31 मार्च 2024 को, जिस दिन संडे है, तो इन ट्रांजेक्शन्स के लिए करेंसी चेस्ट का ओपन रहना अनिवार्य है। तो इसीलिए यहाँ पे जो भी करेंसी चेस्ट होल्डिंग बैंक्स है उनको यहाँ पे बोला गया है कि वो 31 मार्च 2024 को अपना करेंसी चेस्ट ओपन रखेंगे नॉर्मल वर्किंग डे के तरह, ठीक है। सिंपली इस सर्कुलर में यही बोला गया है। और जो भी करेंसी चेस्ट होल्डिंग बैंक है उनको बोला गया है कि जो लिंक्ड ब्रांचेस है उसको इसके बारे में इन्फॉर्म करने के लिए। एप्लीकेबिलिटी आपको समझ में आई, आ ही गया होगा, करेंसी चेस्ट होल्डिंग बैंक के ऊपर ये जो सर्कुलर है ये एप्लीकेबल होगा। तो सिंपली 31 मार्च 2024 को करेंसी चेस्ट होल्डिंग बैंकों को बोला गया है कि वो अपना करेंसी चेस्ट ओपन रखेंगे, ठीक है। तो ये आज के इस लेक्चर का हमारा लास्ट सर्कुलर था। I hope जितना सारा भी सर्कुलर हमने डिस्कस किया है वो आपको समझ में आ गया होगा। कहीं पे भी अगर आपको कुछ कंफ्यूजन आता है तो आप एक बार उसको रिपीट करके सुन सकते हैं या फिर, अ, आप कमेंट कर सकते हैं। फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आता है, आपने रिपीट फिर से सुन लिया फिर भी आपको समझ में नहीं आया, तो फिर आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई जरूर करेंगे। Thank you so much for watching. I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you so much.